बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही मज़े के chanagarlicfry की रेसिपी बताऊंगी। इनका कुकिंग टाइम 15 मिनट्स है। इस रेसिपी से चने बहुत ही क्रंची बनते हैं। आप इनकी आवाज़ से इनके क्रंच का आइडिया लगा सकते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। इनके लिए जिन INGREDIENTS की ज़रूरत है वो नोट कर लें। एक कप मैंने बॉइल्ड चने लिए हैं, एक चम्मच मैंने मैदा लिया है, आधा चम्मच मैंने येलो फूड कलर, चार चम्मच corn flour, दो चम्मच chaat masala, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच नमक और एक चम्मच अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट और एक लीमू। एक इंच टुकड़ा मैंने लहसुन का लिया था, दो हरी मिर्चें और चार जवे लहसुन, उनको पीस के तो उनका पेस्ट बना लिया है। सबसे पहले एक बोल लेंगे और बोल में बॉइल्ड चने ऐड कर देंगे। चने यहाँ पे मैं फ्रीज़ इस्तेमाल कर रही हूँ, मैंने चने बॉयल करके उन्हें फ्रीज़ कर दिया था। ये आप पे डिपेंड करता है फ्रीज़ इस्तेमाल करें या फ्रेश। अब इनमें स्पाइसेस ऐड कर देंगे। स्पाइसेस ऐड करने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएं, ये देखिए अब यहाँ पे स्पाइसेस अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इनमें मैं corn flour ऐड कर दूँगी, मैदा, येलो फूड कलर। अगर आपके पास येलो फूड कलर नहीं तो आप ऑरेंज फूड कलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक नींबू का रस ऐड कर दूँगी। नींबू का रस ऐड, नींबू के बीज आपने निकाल लेने हैं। नींबू का रस ऐड करने के बाद इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि सारे चने पर इनकी कोटिंग अच्छे से हो जाए। अगर आप क्वांटिटी ज़्यादा लें तो corn flour की क्वांटिटी ज़्यादा कर दीजिएगा। एक चम्मच cooking oil, अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है तो वो बेस्ट है, लेकिन यहाँ पे मैं डालडा का cooking oil ही ऐड कर रही हूँ। अब ये देखें यहाँ पे बहुत अच्छे से मिक्सअप हो गए हैं सारे स्पाइसेस और चने पे इनकी कोटिंग चेक कर लें, इसी तरह इनकी कोटिंग होनी चाहिए। अब एक फ्राई पैन में मैंने cooking oil ले लिया है और इनमें मैं चार जवे लहसुन के ऐड कर दूँगी और इनको फ्राई करूँगी बिल्कुल लो फ्लेम पे। लहसुन को बिल्कुल लाइट ब्राउन कलर देना है इनको, इसको हाई फ्लेम पे नहीं करना फ्राई, अदरवाइज़ ये जल जाएगा। लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट के लिए इनको फ्राई करना है।
garlic fry हो चुका है, इसका कलर चेक कर लें। ये पाँच जवे लहसुन के हैं। अब इनको प्लेट में निकालने के बाद ऑयल में चने ऐड कर देंगे। पहले मैं तीन से चार चने ऐड करूँगी ताकि इनके स्पाइसेस चेक कर सकूँ, नमक या लाल मिर्च परफेक्ट है या नहीं। इसको भी हमने लो फ्लेम पे करना है। ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाली रेसिपी है, आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखें, चने बिल्कुल परफेक्ट फ्राई हो चुके हैं और उनकी शेड ब्राउन जब आ जाए तो इनको हमने निकाल लेना है। सेकंड बैच मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे और डिश आउट कर लेंगे। चने सारे मैंने फ्राई कर लिए हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची चने बने हैं और ये बहुत ही झटपट सी बनने वाली रेसिपी है और इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। अब इन पे फ्राई लहसुन ऐड कर दूँगी। लहसुन को मैंने सेंटर से कट कर लिया है। आप चाहें तो इनको स्लाइस की फॉर्म में भी कट कर सकते हैं। अब नेशनल की केचप ऐड कर दूँगी। केचप को मैंने एक पाउच में निकाल लिया है और इसको सुराख करके तो उस पर मैंने सेपरेट कर दी है। अब मेयोनीज़ ऐड कर दूँगी। आप इस रेसिपी को एज अ starter भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा स्नैक है और बहुत मज़े की रेसिपी है। जब भी मौसम अच्छा हो, बारिश हो, तो आप ये रेसिपी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। इसका टेस्ट बहुत ही उम्दा है। आज की मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताइएगा और रेसिपी ट्राई करके अपना एक्सपीरियंस शेयर करिएगा। Thank you.